क्या आपने कभी सोचा है कि अगर ट्रेन चला रहे ड्राइवर को नींद आ जाए तो क्या होगा? देखिए, ट्रेन के इंजन में एक मेन ड्राइवर होता है और एक सहायक ड्राइवर होता है। अगर एक को नींद आती है तो दूसरा इसको संभालता है। लेकिन क्या होगा अगर दोनों की ही आंख लग जाए या दोनों को ही नींद आ जाए? तो चलिए जानते हैं कि अगर चलती ट्रेन में ड्राइवर को नींद आ जाए तो ऐसे में क्या होगा। अगर चलती ट्रेन में ड्राइवर सो गया तो देखिए साथियों, जैसा कि यात्रियों की सुरक्षा को लेकर के ड्राइवर की जिम्मेदारी बढ़ जाती है, क्योंकि ड्राइवर ट्रेन को चलाता है। इसके लिए रेलवे एक ट्रेन में दो ड्राइवर रखता है। दूसरे ड्राइवर को असिस्टेंट लोको पायलट कहते हैं। मतलब एक ट्रेन में एक तरह से दो ड्राइवर होते हैं और दूसरे ड्राइवर को असिस्टेंट लोको पायलट कहा जाता है। अगर एक ड्राइवर की आंख लग जाती है तो दूसरा ड्राइवर मोर्चा संभाल लेता है। अगर किसी भी प्रकार की कोई गड़बड़ी होती है तो वो तुरंत मुख्य सहायक ड्राइवर को जगा देता है। अगर इंजन में कोई गड़बड़ी होती है या दोनों ड्राइवर को किसी प्रकार की दिक्कत होती है तो इन्हें आने वाले स्टेशन को सूचित करना होता है ताकि वहां पहुंचने पर उस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सके। लेकिन अगर दोनों ड्राइवर की आंख लग जाए या दोनों ड्राइवर को नींद आ जाए तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? साथियों, ऐसी स्थिति से निपटने के लिए रेलवे ने एक तकनीक ईजाद की है, मतलब एक तकनीक का रेलवे यूज़ करता है। ऐसी सिचुएशन के लिए ट्रेन के इंजन में विजिलेंस कंट्रोल डिवाइस लगाया जाता है। जी हाँ साथियों, ऐसी सिचुएशन के लिए ट्रेन में विजिलेंस कंट्रोल डिवाइस लगाया जाता है। इसका काम ये होता है कि अगर ड्राइवर एक मिनट तक कोई एक्शन नहीं करता है तो डिवाइस सत्रह सेकंड के अंदर एक ऑडियो विजुअल इंडिकेशन शो करता है। ड्राइवर को इसे एक बटन दबाकर स्वीकार करना होता है। लेकिन अगर ड्राइवर सो रहे हैं और कोई इस पे प्रतिक्रिया नहीं देते हैं तो सत्रह सेकंड के बाद ब्रेक लगना शुरू हो जाता है। मतलब अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो सत्रह सेकंड के बाद ब्रेक लगना शुरू हो जाता है। तो साथियों, अगर दोनों ड्राइवर को नींद आ जाए चलती ट्रेन में या उनकी आंख लग जाए तो ऐसी सिचुएशन के लिए इस टेक्निक का यूज़ किया जाता है। तो अब तो आप जान ही गए होंगे कि अगर चलती ट्रेन में दोनों ड्राइवर की आंख लग जाए या दोनों ड्राइवर सो जाएं तो ऐसी स्थिति में क्या होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।